20 साल बाद भारत की वर्ड कुप में लगातार आठमी जीत नमस्कार मेरा नाम है शिवम पुश्वाहा और आप देख रहे हैं दा खबरदान नियोच भारत ने एक तरफा मुकाबले में साउथ आफ्रीका को 243 रनों से हरा कर वंडे वर्ड कुप में लगातार आठमी जीत दर जिगन ली है इसके साथ ही भारत ने पॉइंट टेवल पर नमबर एक फिनिस भी तरकन लिया है यानि की सेमी फाइनल में भारत का सामना चौथे नमबर पर रहने वाली टीन से होगा व्याट कोली के रिकार्ड 49 सतक की बदोलत भारत ने कोलकाता की इडन गार्डन से स्टेडियम में टॉस जीत कर पहले बैटिंग चुने टीम ने 50 ओवर में 5 विकेट खोगर 326 रन बनाए कोली ने नाबाद 101 रन बनाए और सचिन तिंदुल करके 49 सतकों के वल्ड रिकॉर्ड की बराबरी कर ली स्रेया सेयर ने भी 77 रन बनाए जवाब में साउथ आप्रिका की टीम 27 दसमलव एक उबर में 83 रन बनागर आल आउट हो गई भारत के लिए रविन रिचडेजा ने सबसे जादा 5 विकेट लिए तो वहीं मुहम्मस समी गुद्धो और खुलदी पियादों को 2 विकेट मिले भारत ने 20 साल बाद किसी वर्ल्ड कप में लगातार 8 मैच जीते इससे पहले टीम इंडिया ने 2003 वर्ल्ड कप में 8 मैच एक के बाद एक जीते थे भारत की सांदार जीत के लिए आप क्या गहना चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताएं